Hello everyone, welcome back to AB MY ACADEMY. हमने पिछले पार्ट में भारतीय sansad के राष्ट्रपति वाले सेगमेंट को डिस्कस किया था। आपसे अनुरोध है कि पहले आप इसका पार्ट वन देख लें, उसकी लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करवा दी है। इस वीडियो की शुरुआत करने से पहले हम एक बार पिछले वीडियोस की समरी को देख लेंगे। हमने इसकी शुरुआत भारतीय राज्य व्यवस्था के तीन सेगमेंट से की थी, जो है विधायिका या लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव या कार्यपालिका और जुडिशरी अथवा न्यायपालिका। हमने इनमें से विधायिका वाले सेगमेंट को स्टार्ट किया था, जिसे हम sansad या पार्लियामेंट कहते हैं। जैसे हमने डिस्कस किया था कि पार्लियामेंट के तीन अंग होते हैं, राष्ट्रपति, rajyasabha और loksabha. पिछले वीडियो में इनमें से हमने राष्ट्रपति वाले सेगमेंट को पूरा कर लिया था। आज हम इस वीडियो में rajyasabha और loksabha को पूरा करेंगे। कृपया वीडियो में अंत तक बने रहें। भारत का सदन द्विसदनीय है या बाइकैमरल है, जिसमें loksabha और rajyasabha का समावेश है। अगर अमेरिकी sansad की बात करें, जिसे कांग्रेस कहा जाता है, वो भी बाइकैमरल होता है या द्विसदनीय होता है। उसमें हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव और सेनेट का समावेश है। अगर यूनाइटेड किंगडम की बात करें तो इसमें भी दो सदन होते हैं, जिसे हाउस ऑफ लॉर्ड्स और हाउस ऑफ कॉमन्स कहा जाता है। इसी sansad में इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट 1947 पास हुआ था, जिसके अंतर्गत ब्रिटिश भारत के दो भागों में विभाजित करने का प्रस्ताव पारित किया गया था, जिसे डोमिनियन स्टेटस का प्रावधान मिला था, जिसके अंतर्गत पाकिस्तान और भारत दो डोमिनियन स्टेट अस्तित्व में आए थे। भारत ने इस कानून को संविधान लागू होते ही 26 जनवरी 1950 को निरस्त कर दिया था और भारत एक संप्रभु या सॉवरेन नेशन बन गया था, जबकि पाकिस्तान ने इस कानून को 23 मार्च 1956 को निरस्त किया था। rajyasabha का ओरिजिन 1918 के मोंटेग्यू चेम्सफोर्ड रिपोर्ट से जुड़ा है, जिसके बाद भारत सरकार अधिनियम government ऑफ इंडिया एक्ट 1919 आया था। इस एक्ट के अंतर्गत काउंसिल ऑफ स्टेट्स के निर्माण की बात रखी गई थी, जिसको सीमित अधिकार दिए गए थे। वास्तव में काउंसिल ऑफ स्टेट 1921 में अस्तित्व में आया था। इसके गवर्नर जनरल पदेन अध्यक्ष होते थे। 1935 के भारत सरकार अधिनियम में इसमें कुछ बदलाव किए गए थे।
ब्रिटिश द्वारा जब भारत को संविधान बनाने की सहूलत दे दी गई, तब संविधान सभा का गठन किया गया था, जिसे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली कहा गया। संविधान बनने तक कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ही विधायिका या एक एक सदनी संसद का काम करती रही। कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली उन्नीस सौ बावन के जनरल इलेक्शन तक एक सदनी संसद के रूप में कार्य करती रही, जिसे अंतिम संसद कहा गया था या अंतिम संसद कहा जाता है। स्वतंत्र भारत में संविधान सभा में द्विसदनीय संसद के संदर्भ में काफ़ी बहस हुई। भारत तब बहुत सारे प्रांत और रियासतों में बटा हुआ था। इन सभी को एक कर पाना बहुत ही जटिल कार्य था। लोकसभा या हाउस ऑफ कॉमन्स में काफ़ी मुश्किलें आ सकती थी, क्योंकि इसमें प्रत्यक्ष रूप से जनता द्वारा प्रतिनिधि चुने जाते थे। इसलिए संविधान सभा के सदस्यों ने एक ऐसे सदन का निर्माण किया जिसमें अप्रत्यक्ष रूप से प्रतिनिधि चुनकर आए और उनकी संख्या हाउस ऑफ कॉमन्स के सदस्यों से कम हो। अप्रत्यक्ष रूप से क्योंकि आम जनता इन्हें डायरेक्ट वोट नहीं देती है। जनता अपने अपने राज्यों में विधायकों को आम चुनाव में चुनती है और यही विधायक काउंसिल ऑफ स्टेट के निर्वाचक मंडल के सदस्य बन जाते हैं और यही rajyasabha के सांसदों को चुनकर लाते हैं। उन्नीस सौ चौवन तक rajyasabha को काउंसिल ऑफ स्टेट कहा जाता था, लेकिन 23 अगस्त उन्नीस सौ चौवन को तत्कालीन सभापति डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन इसके नए नाम की घोषणा करते हैं। इसका नया नाम rajyasabha रखा जाता है। लोकसभा को भी उन्नीस सौ चौवन तक हाउस ऑफ कॉमन्स कहा जाता था, लेकिन 14 मई उन्नीस सौ चौवन को लोकसभा के स्पीकर जी वी मावलंकर इसके नए नाम की घोषणा लोकसभा के रूप में करते हैं। तब से इसे हम लोकसभा के नाम से जानते हैं। अनुच्छेद 80 के अनुसार rajyasabha की अधिकतम संख्या 250 हो सकती है, जिसमें से 238 सभी राज्यों और तीन केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली, पुदुचेरी, जम्मू कश्मीर के प्रतिनिधि होते हैं तथा 12 सदस्य राष्ट्रपति द्वारा नॉमिनेटेड होते हैं। राष्ट्रपति द्वारा नॉमिनेटेड किए जाने वाले सदस्य साहित्य, कला, विज्ञान और समाज सेवा जैसे विषयों के संबंध में विशेष ज्ञान अथवा व्यवहारिक अनुभव वाले व्यक्ति होते हैं। अभी फिलहाल rajyasabha की कुल संख्या 245 है, जिसमें से 12 राष्ट्रपति द्वारा नॉमिनेटेड होते हैं और 233 राज्य के प्रतिनिधि होते हैं। अभी हम देखेंगे सीटों का अलोकेशन कैसे होता है। अमेरिका के सेनेट में, जो कि भारत के rajyasabha जैसे कार्य करता है, उसमें हर राज्य से दो प्रतिनिधि भेजे जाते हैं, चाहे उस राज्य की जनसंख्या कितनी भी हो। लेकिन भारत में ऐसा नहीं है। भारत में जिस राज्य की जनसंख्या अधिक होगी, उस राज्य से अधिक प्रतिनिधि rajyasabha में शामिल होंगे। उदाहरण के तौर पे समझे तो जैसे उत्तर प्रदेश की जनसंख्या सबसे ज़्यादा है। भारत के राज्यों की अगर बात करें तो उत्तर प्रदेश की जनसंख्या सबसे ज़्यादा है, इसलिए उत्तर प्रदेश से सबसे ज़्यादा प्रतिनिधि rajyasabha में भेजे जाएंगे। अभी फ़िलहाल उत्तर प्रदेश से rajyasabha में कुल इकतीस सांसद भेजे जाते हैं। इसमें जनसंख्या का वर्ष उन्नीस सौ इकहत्तर रखा गया है। अभी हम देखेंगे rajyasabha सदस्यों के लिए योग्यता क्या होती है। अनुच्छेद चौरासी rajyasabha के सदस्यों की पात्रता के बारे में है। सबसे पहला है कि वह व्यक्ति भारत का नागरिक होना चाहिए, उसकी उम्र तीस वर्ष से अधिक होनी चाहिए, उसके पास अन्य ऐसी क्वालिफिकेशन होनी चाहिए जो sansad द्वारा विधि के रूप में विहित की जाए। अनुच्छेद 102 के अंतर्गत इनकी कुछ डिस्क्वालिफिकेशन होने के प्रावधान हैं। अगर कोई व्यक्ति ऑफिस ऑफ प्रॉफिट या भारत सरकार द्वारा लाभ का पद धारक हो तब उसकी सदस्यता समाप्त हो जाती है। अगर उसका मानसिक संतुलन ठीक ना हो, अगर वह व्यक्ति दिवालिया हो जाए या फिर उस व्यक्ति ने किसी अन्य देश की नागरिकता स्वीकारी हो तब उसकी सदस्यता समाप्त हो जाती है। अभी हम rajyasabha की चुनाव प्रक्रिया समझेंगे। rajyasabha कभी डिसॉल्व या भंग नहीं होती है क्योंकि इसके एक तिहाई सदस्य हर दो साल में रिटायर हो जाते हैं और उतने सदस्य पुनर्निर्वाचित होते हैं। rajyasabha का प्रथम चुनाव उन्नीस सौ बावन में हुआ था, तब इनकी संख्या 216 थी, जिनमें से 12 राष्ट्रपति द्वारा नॉमिनेटेड सदस्य शामिल थे। उन्नीस सौ चौवन में दो तिहाई सदस्य को रिजाइन करने को कहा गया था ताकि इस प्रक्रिया को बनाया जा सके। इन सदस्यों को फिर से चुना गया। उसके बाद उन्नीस सौ छप्पन में फिर से दो तिहाई सदस्य को इस्तीफा देना पड़ा था और फिर से उनको निर्वाचित किया गया था। इस प्रकार हर दो साल में दो तिहाई सदस्य के कार्यकाल समाप्ति की प्रक्रिया बनी। इनका कार्यकाल छः वर्ष का होता है। अगर किसी सदस्य की मृत्यु या उनको पद से हटाया जाता है तब नए सदस्य के लिए चुनाव होता है, उसे उपचुनाव कहा जाता है। अभी हम rajyasabha के पीठासीन अधिकारीगण, सभापति और उपसभापति को देखेंगे। rajyasabha के पीठासीन अधिकारियों का कार्य होता है कि वे सभा के कार्यवाही का संचालन करें। भारत के राष्ट्रपति rajyasabha के पदेन सभापति होते हैं। rajyasabha अपने सदस्यों में से एक उपसभापति का चयन करती है। सभापति और उपसभापति की अनुपस्थिति में उपसभा अध्यक्षों का पैनल में से एक सदस्य सभा की कार्यवाही का सभापतित्व करता है। महासचिव की नियुक्ति सभापति द्वारा की जाती है और उनकी रैंक सर्वोच्च सिविल सेवक के समतुल्य होती है। महासचिव सभापति को संसदीय मामलों में सलाह देने का कार्य करते हैं। महासचिव rajyasabha सचिवालय के प्रशासनिक प्रमुख और सभा के अभिलेखों के संरक्षण होते हैं और वे सभापति के निर्देश व नियंत्रण में कार्य करते हैं। एक राज्यों का समूह या परिसंघीय सदन होने के नाते rajyasabha को संविधान के अधीन कुछ विशेष शक्तियां प्राप्त है। rajyasabha के पास तीन विशेष शक्तियां होती है। अनुच्छेद दो सौ उनचास के अंतर्गत राज्य सूची के विषय पर एक वर्ष का बिल बनाने का हक rajyasabha को होता है। विधायिका संबंधी तीन सूची होती है।
पहली होती है संघ सूची, जिसमें संघ कानून बनाता है। दूसरी होती है राज्य सूची, जिसमें राज्य कानून बनाता है। और तीसरी होती है समवर्ती सूची, जिसमें दोनों मिलकर कानून बनाते हैं। इन तीनों सूची में से राज्य सूची के विषय पर rajyasabha एक वर्ष का बिल बनाने का हक रखती है। अनुच्छेद 312 के अंतर्गत ऑल इंडिया सर्विसेज या अखिल भारतीय सेवा का गठन दो तिहाई से rajyasabha में पारित होना चाहिए। भारत में अभी तीन अखिल भारतीय सेवाएं हैं या ऑल इंडिया सर्विसेज है। Indian administrative service IAS, Indian police service IPS और इंडियन फॉरेस्ट सर्विस आईएफएस। तीसरा है अनुच्छेद सदुसठ ब के अंतर्गत उपराष्ट्रपति को हटाने वाला प्रस्ताव rajyasabha में ही लाया जा सकता है। सभापति और उपसभापति के अलावा सदन का नेता एक अन्य ऐसा अधिकारी है जो सभा के कुशल और सुचारू संचालन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। rajyasabha में सभा का नेता सामान्यतः प्रधानमंत्री होता है, यदि वह इसका सदस्य है तो, अथवा कोई ऐसा मंत्री जो इन सदस्यों द्वारा चुना गया हो। उसका प्राथमिक उत्तरदायित्व सभा में सौहार्दपूर्ण और सार्थक वाद विवाद के लिए सभा के सभी वर्गों के बीच समन्वय बनाए रखना है। इस प्रयोजनार्थ वह न केवल सरकार के बल्कि विपक्ष, मंत्रियों और पीठासीन अधिकारियों के निकट संपर्क में रहता है। सदन के नेता सभापीठ के दाईं ओर की पहली पंक्ति में पहली सीट पर बैठते हैं ताकि वह परामर्श हेतु पीठासीन अधिकारी को सहज उपलब्ध रहे। नियमों के तहत राष्ट्रपति द्वारा सभा में सरकारी कार्य की व्यवस्था, राष्ट्रपति के अभिभाषण पर चर्चा हेतु दिनों के आवंटन अथवा समय के आवंटन, शुक्रवार के अलावा किसी अन्य दिन को गैर सरकारी सदस्यों के कार्य, अनियत दिन वाले प्रस्ताव पर चर्चा, अल्पकालीन चर्चा और किसी धन विधेयक पर विचार एवं उसके वापस किए जाने के संबंध में सदन के नेता से परामर्श किया जाता है। महान व्यक्तित्व, राष्ट्रीय नेता अथवा अंतर्राष्ट्रीय प्रतिष्ठित व्यक्ति की मृत्यु होने की स्थिति में उस दिन के लिए सभा के स्थगन अथवा अन्य मामले में सभापति उनसे परामर्श कर सकते हैं। गठबंधन सरकारों के युग में उनका कार्य और अधिक चुनौतीपूर्ण हो गया है। वह यह सुनिश्चित करते हैं कि सभा के समक्ष लाए गए किसी भी मामले पर सार्थक चर्चा के लिए सभा में हर संभव तथा उचित सुविधा प्रदान की जाए। वह सभा की राय व्यक्त करने और इस समारोह अथवा औपचारिक अवसरों पर प्रस्तुत करने में सभा के वक्ता के रूप में कार्य करते हैं। अभी हम देखेंगे विपक्ष के नेता। विधायिका में विपक्ष के नेता के पद का अत्यधिक सार्वजनिक महत्व है। इसका महत्व संसदीय लोकतंत्र में विपक्ष की दी गई मुख्य भूमिका से उद्भूत होता है। विपक्ष के नेता का कार्य वस्तुतः अत्यधिक कठिन है क्योंकि इन्हें आलोचना करनी पड़ती है, गलती इंगित करनी पड़ती है और ऐसे वैकल्पिक प्रस्तावों, नीतियों को प्रस्तुत करना पड़ता है जिन्हें लागू करने का उन्हें कोई अधिकार नहीं है। इस प्रकार उन्हें संसद और देश के प्रति एक विशेष सामाजिक जिम्मेदारी निभानी होती है। rajyasabha में वर्ष उन्नीस सौ उनसत्तर तक वास्तविक अर्थ में विपक्ष का कोई नेता नहीं होता था।
उस समय तक सर्वाधिक सदस्यों वाली विपक्षी पार्टी के नेता को बिना किसी औपचारिक मान्यता, दर्जा या विशेषाधिकार दिए विपक्षी नेता के मामले में प्रथा थी। उस समय तक सर्वाधिक सदस्यों वाली विपक्ष पार्टी के नेता को बिना किसी औपचारिक मान्यता, दर्जा या विशेष विशेषाधिकार दिए विपक्षी नेता के मानने की प्रथा थी। विपक्ष के नेता के पद को संसद में विपक्षी नेता वेतन और भत्ता अधिनियम 1977 द्वारा आधिकारिक मान्यता प्रदान की गई। इस अधिनियम के द्वारा rajyasabha में विपक्षी नेता rajyasabha का एक ऐसा सदस्य होता है जो कुछ समय के लिए rajyasabha के सभापति द्वारा यथामान्य सबसे अधिक सदस्यों वाले दल की सरकार के विपक्ष में होता है। इस प्रकार विपक्ष के नेता को तीन शर्तें पूरी करनी होती है। पहली, उसे सभा का सदस्य होना चाहिए। दूसरी, सर्वाधिक सदस्यों वाले दल के सरकार के विपक्ष में rajyasabha का नेता होना चाहिए और इस आशय से rajyasabha के सभापति द्वारा उसे मान्यता प्राप्त होनी चाहिए। अभी हमने rajyasabha के सेगमेंट को पूरा कर लिया है। अभी हम loksabha को देखेंगे। loksabha संवैधानिक रूप से लोगों का सदन, भारतीय द्विसदनीय संसद का निचला सदन है, जिसमें उच्च सदन rajyasabha है। loksabha के सदस्य अपने अपने निर्वाचन क्षेत्रों का प्रतिनिधित्व करने के लिए एक वयस्क सार्वभौमिक मताधिकार और एक सरल बहुमत प्रणाली द्वारा चुने जाते हैं और वे पाँच साल तक या जब तक राष्ट्रपति केंद्रीय मंत्रिपरिषद की सलाह पर सदन को भंग नहीं कर देते, तब तक वे अपनी सीटों पर बने रहते हैं। loksabha का कक्ष संसद भवन में है, जो नई दिल्ली में स्थित है। भारत के संविधान द्वारा आवंटित सदन की अधिकतम सदस्यता पाँच सौ बावन है। शुरुआत में 1950 में यह 500 थी। वर्तमान में सदन में पाँच सीटें हैं, जो अधिकतम पाँच निर्वाचित सदस्यों के चुनाव से बनती है। उन्नीस सौ बावन और 2020 के बीच भारत सरकार की सलाह पर भारत के राष्ट्रपति द्वारा एंग्लो इंडियन कम्युनिटी या एंग्लो इंडियन समुदाय से दो अतिरिक्त सदस्यों को नामित किया गया था, जिसे 104वें संविधान संशोधन अधिनियम 2019 द्वारा जनवरी 2020 में समाप्त कर दिया गया है। कुल 131 सीटें, इसमें से लगभग 24 परसेंट अनुसूचित जाति, जो कि चौरासी होती है, और अनुसूचित जनजाति सैंतालीस के प्रतिनिधियों के लिए आरक्षित है। सदन के लिए कोरम की कुल सदस्यता 10 परसेंट है। loksabha जब तक कि जल्द ही भंग न हो जाए, अपनी पहली बैठक के लिए नियत तारीख से पाँच साल तक काम करना जारी रखती है। हालाँकि जब आपातकाल की घोषणा लागू होती है, तब इस अवधि को संसद द्वारा कानून या डिक्री द्वारा बढ़ाया जा सकता है। भारतीय जनगणना के आधार पर हर दशक में भारतीय सीमा परिसीमन आयोग द्वारा loksabha निर्वाचनों क्षेत्रों की सीमाओं का फिर से तैयार करने का एक अभ्यास किया जाता है, जिसमें से आखिरी बार 2011 में आयोजित किया गया था।
इस अभ्यास में पहले जनसांख्यिकीय परिवर्तनों के आधार पर राज्यों के बीच सीट का पुनर्वितरण भी शामिल था, लेकिन यह परिवार नियोजन कार्यक्रम को प्रोत्साहित प्रोत्साहित करने के लिए एक संवैधानिक संशोधन के बाद 1976 में आयोग के जनादेश के प्रावधान को निलंबित कर दिया गया था, जिसे लागू किया जा रहा था। सत्रहवीं लोकसभा मई 2019 में चुनी गई थी और यह अब तक की नवीनतम है। भारतीय संसद का अपना टेलीविज़न चैनल है जिस, जिसे संसद टीवी, जिसका मुख्यालय संसद परिसर में है। प्रथम लोकसभा उन्नीस सौ बावन पहले आम चुनाव होने के बाद देश को अपनी पहली लोकसभा मिली। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस तीन सीटों के साथ जीत हासिल करके सत्ता में पहुंची। इसके साथ ही जवाहरलाल नेहरू भारत के पहले प्रधानमंत्री बने। तब भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को लगभग 45 प्रतिशत मत मिले। राज्यों के अनुसार सीटों की संख्या। भारत के प्रत्येक राज्य को उसकी जनसंख्या के आधार पर लोकसभा सदस्य मिलते हैं। वर्तमान में यह 1971 की जनसंख्या पर आधारित है। अगली बार लोकसभा के सदस्यों की संख्या वर्ष 2026 में निर्धारित किया जाएगा। इससे पहले प्रत्येक देश की जनगणना के आधार पर सदस्य स्थान निर्धारित होते थे। यह कार्य बाकायदा चौरासीवें संविधान संशोधन 2001 से किया गया था ताकि अपने राज्य अपनी आबादी के आधार पर ज़्यादा से ज़्यादा स्थान प्राप्त करने का प्रयास नहीं करे। लोकसभा का कार्यकाल। यदि समय से पहले भंग न किया जाए तो लोकसभा का कार्यकाल अपनी पहली बैठक से लेकर अगले अगले पाँच वर्ष तक होता है। उसके बाद वह स्वतः ही भंग हो जाती है। लोकसभा के कार्यकाल के दौरान यदि आपातकाल की घोषणा की जाती है तो संसद को इसका कार्यकाल कानून के द्वारा एक समय में अधिकतम एक वर्ष के लिए बढ़ाने का अधिकार है, जबकि आपातकाल की घोषणा समाप्त होने की स्थिति में इसे किसी भी परिस्थिति में छः महीने से अधिक नहीं बढ़ाया जा सकता। लोकसभा की विशेष शक्तियाँ। मंत्रिपरिषद केवल लोकसभा के प्रति उत्तरदायी है। अविश्वास प्रस्ताव सरकार के विरुद्ध केवल लोकसभा में ही लाया जा सकता है। धन बिल पारित करने में यह निर्णायक सदन है। राष्ट्रीय आपातकाल को जारी रखने वाला प्रस्ताव केवल लोकसभा में लाया जा सकता है। लोकसभा के पदाधिकारी, लोकसभा अध्यक्ष या स्पीकर। लोकसभा अपने निर्वाचित सदस्यों में से एक सदस्य को अपने अध्यक्ष या स्पीकर के रूप में चुनती है। कार्य संचालन में अध्यक्ष की सहायता उपाध्यक्ष द्वारा की जाती है, जिसका चुनाव भी लोकसभा के निर्वाचित सदस्य करते हैं। लोकसभा में कार्य संचालन का उत्तरदायित्व अध्यक्ष का होता है। वर्तमान में लोकसभा का अध्यक्ष ओम बिरला है। लोकसभा अध्यक्ष के दो कार्य होते हैं। पहला, लोकसभा की अध्यक्षता करना एवं उसमें अनुशासन, गरिमा तथा प्रतिष्ठा बनाए रखना। इस कार्य हेतु वह किसी न्यायालय के सामने उत्तरदायी नहीं होते हैं।
दूसरा, वह लोकसभा के संलग्न सचिवालय का प्रशासनिक अध्यक्ष होता है, किंतु इस भूमि इस भूमिका के रूप में वह न्यायालय के समक्ष उत्तरदायी होगा। लोकसभा स्पीकर की विशेष शक्तियाँ। दोनों सदनों का सम्मिलित सत्र बुलाने पर स्पीकर ही उसका अध्यक्ष होगा। उसके अनुपस्थिति होने पर उप स्पीकर तथा उसके भी न होने पर rajyasabha का उपसभापति अथवा सत्र द्वारा नामांकित कोई भी सदस्य सत्र का अध्यक्ष होता है। धन बिल का निर्धारण स्पीकर करता है। यदि धन बिल पे स्पीकर साक्ष्यांकित नहीं करता है तो उस बिल को धन बिल नहीं माना जाएगा। स्पीकर का निर्णय अंतिम तथा बाध्यकारी होता है। सभी संसदीय समितियां उनकी अधीनता में काम करती है। उसके किसी समिति का सदस्य चुने जाने पर वह उसका पदेन अध्यक्ष होगा। लोकसभा के विघटन होने पर भी स्पीकर पद पर कार्यरत रहते हैं। नवीन लोकसभा के चुने जाने पर वह अपना पद छोड़ते हैं। जब कोई नवीन लोकसभा चुनी जाती है तब राष्ट्रपति उस सदस्य को कार्यवाहक स्पीकर के रूप में नियुक्त करते हैं। जिसको संसद में सदस्य होने का सबसे लंबा अनुभव होता है वह राष्ट्रपति द्वारा शपथ ग्रहण करता है। उसके दो कार्य होते हैं। पहला, संसद सदस्यों को शपथ दिलवाना। दूसरा, नवीन स्पीकर चुनाव प्रक्रिया का अध्यक्ष भी वही बनता है। लोकसभा के सदस्य अपने में से ही किसी एक का उपाध्यक्ष के रूप में चुनाव करते हैं। यदि संबंधित सदस्य का लोकसभा की सदस्यता खत्म हो जाती है तो उसका अध्यक्ष या उपाध्यक्ष पद भी खत्म हो जाता है। उपाध्यक्ष अपना त्यागपत्र अध्यक्ष को संबोधित करते हैं। लोकसभा के उपस्थित सदस्यों के बहुमत में सम्मत किए हुए प्रस्ताव के अनुसार अध्यक्ष या उपाध्यक्ष को पद से निकाला जा सकता है। लोकसभा के सत्र संविधान के अनुच्छेद पचासी के अनुसार संसद सदैव इस तरह से आयोजित की जाती रहेंगी कि संसद के दो सत्रों के मध्य छः माह से अधिक अंतर ना हो। परंपरा अनुसार संसद तीन नियमित सत्रों तथा विशेष सत्रों में आयोजित की जाती है। सत्रों का आयोजन राष्ट्रपति की विज्ञप्ति से होता है। पहला होता है बजट सत्र। बजट सत्र वर्ष का पहला सत्र होता है, सामान्यतः फरवरी मई के मध्य चलता है। यह सबसे लंबा तथा महत्वपूर्ण सत्र माना जाता है। इसी सत्र में बजट प्रस्तावित तथा पारित होता है। सत्र के प्रारंभ में राष्ट्रपति का अभिभाषण होता है। दूसरा मानसून सत्र। मानसून सत्र जुलाई अगस्त के मध्य होता है। तीसरा होता है शरद सत्र। शरद सत्र नवंबर दिसंबर के मध्य होता है। सबसे कम समयावधि का सत्र होता है। विशेष सत्र, इसके दो भेद है। पहला है संसद के विशेष सत्र, दूसरा है लोक लोकसभा के विशेष सत्र। संसद के विशेष सत्र प्रधानमंत्री की सलाह पर राष्ट्रपति इनका आयोजन करता है। किसी नियमित सत्र के मध्य अथवा उससे के पृथक आयोजित किए जाते हैं। एक विशेष सत्र में कोई विशेष कार्य चर्चित तथा पारित किया जाता है। यदि सदन चाहे चाहे भी तो अन्य कार्य नहीं करता है। लोकसभा का विशेष सत्र अनुच्छेद तीन सौ बावन में इसका वर्णन है, किंतु इसे चौवालीसवें संशोधन 1978 में स्थापित किया गया है।
लोकसभा में कम से कम
एक बटे दस सदस्य एक प्रस्ताव लाते हैं जिसमें राष्ट्रीय आपातकाल को जारी रखने की बात कही गई है तो नोटिस देने के चौदह दिन के भीतर सत्र बुलाया जाएगा। सत्रावसान मंत्रिपरिषद की सलाह पे सदनों का सत्रावसान राष्ट्रपति करता है। इसमें संसद का सत्र समाप्त होता है तथा संसद दोबारा तभी सत्र कर सकती है जब राष्ट्रपति सत्रारंभ का समन जारी कर दे। सत्रावसान की दशा में संसद के समक्ष लंबित कार्य को लंबित कार्य समाप्त नहीं हो जाते हैं। स्थगन किसी सदन के सभापति द्वारा सत्र के मध्य एक लघुअवधि का अंतराल लाया जाता है। इससे सत्र समाप्त नहीं हो जाता, ना उसके समक्ष लंबित कार्य समाप्त हो जाता है। यह दो प्रकार का होता है। अनिश्चितकालीन, जब अगली मीटिंग का समय दिया जाता है। लोकसभा का विघटन राष्ट्रपति द्वारा मंत्रिपरिषद की सलाह पर किया जाता है। इससे लोकसभा का जीवन समाप्त हो जाता है। इसके बाद आम चुनाव ही होते हैं। विघटन के बाद सभी लंबित कार्य जो लोकसभा के समक्ष होते हैं समाप्त हो जाते हैं, किंतु बिल जो rajyasabha में लाए गए हो और वही लंबित होते हैं समाप्त नहीं होते। या बिल राष्ट्रपति के हस्ताक्षर के लिए लंबित हो तब वे समाप्त नहीं होते हैं। या राष्ट्रपति संसद के दोनों सदनों की लोकसभा के विघटन से पूर्व संयुक्त बैठक बुला ले तभी वह बिल समाप्त नहीं होते हैं। आज के इस वीडियो में हमने जाना भारतीय विधायिका के बारे में। आपको वीडियो कैसा लगा हमें ज़रूर बताएं। वीडियो में सुधार है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। कृपया वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें। वीडियो अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद।